हाय फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का retail smart investor YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग फिर से एक रिव्यू वीडियो बनाने वाले हैं और जो स्टॉक रहेगा दोस्तों वो फार्मा सेक्टर से आती है और वो स्टॉक है दोस्तों ग्लैंड फार्मा, जिसमें हम लोग काफ़ी तेज़ी होता हुआ देख रहे हैं और ये थ्री एट सेवन वन रुपीज़ पर जा कर के क्लोजिंग दिया है। दोस्तों, जो भी मेरे पुराने व्यूअर्स हैं उन्हें याद होगा कि हम लोगों ने 27 नवंबर को एक वीडियो अपलोड किया था ग्लैंड फार्मा के ऊपर, जब ये भारी बिकवाली में चल रहा था, इसमें काफ़ी करेक्शन देखने को मिल रहा था और उस समय इसका जो शेयर भाव था दोस्तों वो थ्री फोर सेवन एट देखने को मिल रहा था। और अगर हम लोग वापस इसके चार्ट पर आते हैं दोस्तों ग्लैंड फार्मा के, तो देखिए लगभग वो स्तर इन स्तरों के पास था। ये जो ग्रीन कैंडल आपको देखने को मिल रही है, यहाँ पर वो ट्रेड कर रहा था और हम लोगों ने अनुमान लगाया था दोस्तों कि ये जो अपटीक देखने को मिल रही है ये आगे भी जारी रहेगी और इस शेयर में हम लोगों को तेजी देखने को मिल सकती है। और ये शेयर देखिए दोस्तों, अब तकरीबन चार सौ रुपये की तेजी लोअर लेवल से दिखा चुका है। तो दोस्तों, उस वीडियो के लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, जिन्होंने नहीं देखा है वो उस वीडियो को जाकर के ज़रूर देखें। बहुत सारी जानकारियां थी जो कि उसमें हम लोगों ने डिस्कशन में लाया था और जिसके आधार पर ही अनुमान लगाया था कि इस शेयर में लोअर लेवल से अच्छी खासी तेजी हो सकती है। तो तेजी तो दोस्तों लोअर लेवल से काफ़ी तगड़ी देखने को मिल रही है, रिकवरी काफ़ी फास्ट देखने को मिल रही है। अब दोस्तों इस वीडियो के जरिए हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि ग्लैंड फार्मा को अगर हम लोग लंबे समय तक रखते हैं तो ये हमारे एक मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट को कितने बड़े अमाउंट में चेंज कर सकती है, अगर इसके जो परफॉर्मेंस है वो कंसिस्टेंट बने रहते हैं, जैसा कि इसने अभी तक कंसिस्टेंसी दिखाई है रेवेन्यू जनरेशन के मामले में, जैसा कि हम लोगों ने पुराने वीडियो में भी डिस्कस किया था। इनके नेट प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छे ग्रोथ रेट से हम लोगों ने बढ़ते हुए देखे थे। वो सारे के सारे जो डिस्कशन है दोस्तों उस पुराने वीडियो में हम लोग किए थे। हालांकि इस वीडियो में भी हम लोग हल्का फुल्का सुपरफिशियली उन बातों को दोबारा कवर करेंगे ताकि जो नए व्यूअर्स हैं उनको मेरी बातें समझ में आ जाए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ग्लैंड फार्मा क्या एक मल्टी बैगर रिटर्न देने की क्षमता रखता है, क्या इसमें वो पोटेंशियल है कि हम इन्वेस्टरों को लंबे समय में ये वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है। तो इन सारी बातों की चर्चा हम लोग इस वीडियो में करते हैं। लेकिन दोस्तों, मेरा आप व्यूअर से रिक्वेस्ट है कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो शुरू से लेकर के अंत तक बने रहोगे तभी आपको मेरी बातें समझ में आएगी, नहीं तो आधा अधूरा ज्ञान लेकर के जाओगे तो आपको भारी नुकसान का भी सामना करना पड़ सकता है। तो आ, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप बने रहोगे और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और फर्स्ट टाइम आए हो तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं इस प्रकार की इंटरेस्टिंग और informative video share market related अक्सर लेकर के आप भी उसके साथ शेयर करता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, अब बातों को आगे नहीं बढ़ाते हुए काम की बातें करते हैं और ग्लैंड फार्मा के जो रिटर्न हैं, ग्लैंड फार्मा के जो रिजल्ट आए हैं वो कैसे आए हैं अभी तक उसको हम लोग चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, एनुअली अगर हम लोग बात करें ग्लैंड फार्मा की तो इसके जो टर्नओवर है वो तकरीबन 1479 करोड़ से बढ़ करके 2021 में 3462 करोड़ हो गए हैं। कि काफ़ी तगड़ा इन्होंने लास्ट फाइव इयर्स में टर्नओवर का ग्रोथ दिखाया है, काफ़ी तगड़ा है। ये कंटिन्यूअसली कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रही है रेवेन्यू जनरेशन में। वहीं अगर बात करें दोस्तों नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट में भी इसके जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी तगड़ी है। ये देखिए लगातार ये अपना नेट प्रॉफिट बढ़ा पाने में सफल रही है लास्ट फाइव इयर्स में, तो बहुत ही अच्छी बात है। अब हम लोग देखते हैं कि बैलेंस शीट में इसके रिजर्व बढ़ रहे हैं कि नहीं। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि रिजर्व भी लास्ट फाइव इयर्स में तकरीबन टू टाइम्स से ज़्यादा हो गए हैं, तो इनके रिजर्व बढ़ने में भी काफ़ी अच्छी कंसिस्टेंसी देखने को मिल रही है, तो बहुत ही अच्छी बात है। जब फार्मा कंपनी के जो फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं और ये कंपनी जो हम लोग को देखने को मिल रही है ग्लैंड फार्मा, उसके हर पैरामीटर में काफ़ी कंसिस्टेंसी देखने को मिल रही है। तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि ग्लैंड फार्मा के फंडामेंटल्स बहुत ही अच्छे हैं। अब अगर हम लोग समराइज व्यू में ये देखने की कोशिश करें कि सीएजीआर के टर्म में इसके सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ कैसे रहे हैं, तो लास्ट फाइव इयर्स में ये कंपनी 21% सीएजीआर के रेट से अपने सेल्स ग्रोथ कर पाई है। वहीं पर इनके कंपाउंडेड वहीं पर इनके कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो वो 26% सीएजीआर के रेट से हम लोग बढ़ता हुआ देख रहे हैं। तो काफ़ी ज़बरदस्त इनका सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ का परफॉर्मेंस रहा है। हम लोग उम्मीद करेंगे कि इसी प्रकार के परफॉर्मेंस अगर ग्लैंड फार्मा में देखने को मिलता रहे अगले 10 सालों में, 15 सालों में, 20 सालों में, तो अब हम लोग ये तय करने की कोशिश करेंगे कि ये स्टॉक इन स्तरों से कहाँ तक जा सकता है। अगर हम लोग आज के डेट में इस स्टॉक में तकरीबन 10 शेयर भी खरीदते हैं मिनिमम, तो हम लोगों का कॉस्ट प्राइस होगा दोस्तों तकरीबन थर्टी एट थाउजेंड के आसपास। तो थर्टी एट थाउजेंड को हम लोग बेस मान लेते हैं कि हम लोगों ने 10 शेयर खरीदा ग्लैंड फार्मा का आज। अब हम लोग ये जानने की कोशिश करते हैं कि 10 साल बाद ये स्टॉक कहाँ पर ट्रेड कर सकता है, 15 साल बाद कहाँ पर ट्रेड कर सकता है और 20 साल बाद कहाँ पर ट्रेड कर सकता है। तो इसके लिए दोस्तों हम लोग लमसम कैलकुलेटर का सहारा लेंगे, उसके बाद तय करने की कोशिश करेंगे कि ग्लैंड फार्मा जो कि कंसिस्टेंट परफॉर्मर रही है, इसके कंसिस्टेंसी इसी प्रकार से मेंटेन रहती है तो किस भाव पर ये ट्रेड कर सकता है। हम लोगों ने दोस्तों लमसम कैलकुलेटर खोल लिया है। अब हम लोग जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं थर्टी एट थाउजेंड का, इसको यहाँ पर हम लोगों ने ले लिया और एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न है दोस्तों वो हम लोग ले लेते हैं तकरीबन ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो ट्वेंटी परसेंट लेते हैं तो यहाँ रेट ऑफ रिटर्न को हम लोग चेंज कर लेते हैं ट्वेंटी परसेंट से। रेट ऑफ रिटर्न को हम लोगों ने ट्वेंटी परसेंट ले लिया और टाइम होराइजन दोस्तों टेन इयर्स रखते हैं। अब हम लोग ये समझने की कोशिश करते हैं कि इसका जो फ्यूचर वैल्यू होगा थर्टी एट थाउजेंड का, जो कि हम लोगों ने दस शेयर लिया है, उसका क्या हो सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो वैल्यू निकल करके आ रहा है ये दो लाख पैंतीस हजार दो सौ छियासी रुपये निकल करके आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि दस साल में 38,000 का वैल्यूएशन जो है तकरीबन ढाई लाख के करीब पहुंच गया है। अब अगर दोस्तों हम लोग बात करें कि जो इनका टाइम होराइजन है इसको थोड़ा सा लंबा कर लेते हैं कि 15 सालों का ले लेते हैं, तब ये वैल्यू क्या निकल करके आ रहा है दोस्तों, तो 38,000 दोस्तों ये तकरीबन 6 लाख रुपए में कन्वर्ट होता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न जो 20% लिया है ये काफ़ी कंजर्वेटिव है और जिस प्रकार की कंसिस्टेंसी ग्लैंड फार्मा दिखा रही है ये आसानी से ये मेंटेन हो सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है। तो हम लोग इस प्रकार से देख रहे हैं कि एक छोटा सा अमाउंट इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने से लंबे समय तक बने रहते हैं तो एक बड़े अमाउंट में कन्वर्ट होता हुआ देखने को मिल रहा है। और अगर हम लोग दोस्तों ये जो टाइम होराइजन है इसको 20 इयर्स कर लेते हैं तो क्या देखने को मिलेगा इसका रिटर्न 38,000 का। तो ये देखिए दोस्तों 38,000 कन्वर्ट होकर के ये तकरीबन साढ़े चौदह लाख रुपए में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो हम लोग इस प्रकार से दोस्तों ये समझ पाए कि ग्लैंड फार्मा में जो कंसिस्टेंसी बनी रहती है, परफॉर्मेंस दिखा रही है, वो इसी प्रकार से रहती है और काफ़ी मॉडरेट रेट ऑफ रिटर्न हम लोगों ने 20% लिया। तो ये स्टॉक काफ़ी दमखम रखता है कि लंबे समय में हम लोगों को वेल्थ क्रिएट करके दे सके, ऐसा मेरा अनुमान है दोस्तों। बाकी कंसिस्टेंसी को मेजर करने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहोगे और लगातार मेरे चैनल को देखते रहोगे। मैं समय समय पर जब भी रिजल्ट आते हैं किसी भी अच्छे कंपनी के तो उसका मैं रिव्यू वीडियो बनाता रहता हूं ताकि आपको पता चलता रहे कि जो परफॉर्मेंस किसी भी कंपनी ने पास्ट में दिखाया है वो मेंटेन है या नहीं, उसका कंपैरिजन हम लोग करते रहते हैं कि रिजल्ट अच्छे हुए या ख़राब हुए और कंपनी के जो परफॉर्मेंस हैं वो आगे कैसे रह सकते हैं। तो मुझे अभी तक तो लग रहा है दोस्तों कि ग्लैंड फार्मा में काफ़ी पोटेंशियल है जो कि वेल्थ क्रिएट कर सकता है। और दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना तो बनता है, आप ज़रूर सब्सक्राइब करके जाओगे और कमेंट छोड़ना भी ना भूलें क्योंकि आपके एक कमेंट से मेरा भी मोटिवेशन लेवल काफ़ी बढ़ जाता है। तो दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।